अब जब हम portrait photography की बात करते हैं या इन जनरल जब मैं फोटोग्राफी की बात करूं, तीन सबसे कॉमन लेंसेज जो किसी के भी दिमाग में आते हैं वो है 35 mm lens, 50 mm lens और 85 mm lens। ये तीन ऐसे prime lenses हैं जो हर एक फोटोग्राफर का आप बोल सकते हो स्टार्टिंग में ड्रीम होता है वो लेंस लेना, स्पेशली वो जो ब्लर इफेक्ट आता है स्मॉलर एफ नंबर पे, वो एक मेन रीज़न होता है। तो इस वीडियो में मैं आप में से बहुत लोगों के एक क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूँ, 35 mm lens versus 50 mm lens versus 85 mm lens, इन तीनों में क्या डिफरेंस है और किस लेंस को आपको किस पर्पज से लेना चाहिए। I try my best to answer your question. So start करते हैं वीडियो। बट एक चीज़ मैं पहले आपको ये नोटिस देता हूँ कि जो भी मैं इस वीडियो में एम एम के रेफरेंसेस ले रहा हूँ, फोकल लेंथ के या फोटो के सैम्पल्स, वो सब मैं फुल फ्रेम कैमरा के हिसाब से बात कर रहा हूँ। तो अगर आप एक crop sensor camera body use करते हो तो आपको क्या करना है, आपका जो क्रॉप फैक्टर है आपके कैमरा के हिसाब से आपको उससे मल्टीप्लाई करना है। तो अगर आप कैनन यूजर हो 1.6 से मल्टीप्लाई होगा, बाकी मोस्टली जो ब्रांड्स हैं वहाँ पे 1.5 से मल्टीप्लाई होता है, तो उस हिसाब से आप कैलकुलेशंस लगा सकते हो। Anyways, starting with the video, सबसे पहले मैं मेजर डिफरेंस पे बात करूंगा कि जब हम इन तीनों लेंसेज को सिचुएशन वन में सेम डिस्टेंस से जब हम फोटोज लेते हैं, लेट्स सपोज मैं और मेरे सब्जेक्ट का डिस्टेंस एकदम सेम डिस्टेंस पे है, तो यहाँ पे अगर मैं आपको सैंपल्स दिखाता हूँ साइड बाय साइड, तो सबसे बड़ा डिफरेंस जो आप नोटिस करोगे ना वो है एंगल ऑफ व्यू का। जो 35 mm लेंस है वो वाइड है इन तीनों में से। उसके बाद आप देखोगे 50 mm 35 से हल्का आपको नैरो एंगल ऑफ व्यू दिखेगा और 85 mm लेंस का जो एंगल ऑफ व्यू है वो सबसे ज़्यादा नैरो है। तो यहाँ पे ही आपका आंसर मिल जाता है इन फोटोज से कि अगर आपको ऐसा पर्सपेक्टिव चाहिए जो थोड़ा वाइड रहे तो आप 35 mm लेंस पे प्लान कर सकते हो। अगर आपका पर्सपेक्टिव है कि आपको ना ज़्यादा वाइड चाहिए ना ज़्यादा नैरो चाहिए 85 जैसा, तो आप 50 mm प्लान कर सकते हो। बट अगर आपका रिक्वायरमेंट है कि आपको स्पेसिफिकली बहुत नैरो एंगल ऑफ व्यू चाहिए, बहुत क्लोजअप चाहिए एक सब्जेक्ट का, अब होता क्या है बहुत बार कई सिचुएशंस में होता है कि हम लेट्स सपोज इस रूम में मुझे फोटोज लेनी है, तो 35 mm लेंस से क्या होगा, मैं थोड़ा वाइडर पर्सपेक्टिव कैप्चर कर पाऊंगा, भले ही मेरे पास 8 या 10 फीट का डिस्टेंस है। 50 mm से थोड़ा मैं पास चले जाऊंगा सब्जेक्ट के। 85 mm से क्या होगा, मैं सब्जेक्ट का मतलब फुल लेंथ शॉट शायद ना ले पाऊँ जो मैं 35 या 50 से ले सकूं। और एक और चीज़ आप नोटिस करोगे, जब हम सेम डिस्टेंस से फोटोज लेते हैं ना, तो जो ब्लर इफेक्ट है वो 85 में सबसे ज़्यादा मिलेगा, देन 50 में, देन 35 में। तो जैसे जैसे फोकल लेंथ बढ़ती जाती है आपको पता है वैसे वैसे ब्लर इफेक्ट भी बढ़ता जाता है। अब चलते हैं दूसरे सिचुएशन पे, जहाँ पे मैंने क्या करा, मैंने अपना डिस्टेंस अपने सब्जेक्ट से मैच इस तरह से करा कि तीनों फ्रेम्स जो तीनों लेंसेज से मैं शूट कर रहा हूँ वो मैच कर सके, जैसे आप यहाँ पे सैम्पल्स में देख रहे हो।
अब यहाँ पे आपको देखने में तो एकदम सेम दिखेगा, तीनों का ही angle of view almost same है, बट क्या आप एक बहुत बड़ा डिफरेंस नोटिस कर रहे हो? और वो डिफरेंस है सबसे पहला चीज़ बैकग्राउंड के कंप्रेशन में। कंप्रेशन का मतलब क्या है, अगर आप 35 mm की फोटो देखोगे उसमें बैकग्राउंड काफ़ी ज़्यादा कैप्चर हो रहा है। वही अगर हम 50 mm पे जाते हैं तो हल्का सा जो बैकग्राउंड है वो कंप्रेस होने लग जाएगा, मतलब सिलेक्टेड एरिया दिखेगा बैकग्राउंड का। और वही जब हम 85 mm से फोटो लेते हैं तो आपके बैकग्राउंड का बहुत सिलेक्टेड एरिया आपकी फोटो में दिखता है। तो इस बेसिस से ही आप इन तीनों में डिसाइड कर सकते हो लेंस कि अगर आपको ऐसी फोटोज लेना पसंद है जहाँ पे आप बैकग्राउंड दिखाना चाह रहे हो, कुछ ब्यूटीफुल बैकग्राउंड है, आपको वैसी फोटोज लेनी है, अगर आप फैशन फोटोग्राफी कर रहे हैं, पोर्ट्रेट्स, तब आप 35 या 50 में देख सकते हो। बट अगर आपको बैकग्राउंड को एकदम कंप्रेस करना है, पर्सनली मुझे इन तीनों में से 85 का लुक ज़्यादा पसंद आ रहा है, तो अगर आपको ऐसा लुक पसंद है देन मेरे हिसाब से आपको 85 के लिए जाना चाहिए। बट एक चीज़ यहाँ भी आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि जब आप 85 या 50 से भी ले रहे हो ना फोटोज़, तो आपको थोड़ा सब्जेक्ट से दूर जाना पड़ेगा। 35 से आप सब्जेक्ट के पास से फोटोज़ ले सकते हो, तो ये एक मेजर फैक्टर है कंसिडर करने के लिए। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है एज अ फोटोग्राफर, और ये बहुत लोग मिस आउट कर जाते हैं, वो है जो ह्यूमन एलिमेंट है उसके फेस का पर्सपेक्टिव। जब आप 35 mm से फोटो लेते हो ना, आप सब्जेक्ट के बहुत पास होते हो, और वहाँ पे क्या होता है, लेट्स सपोज मान लेते हैं सब्जेक्ट है, अब मैं सब्जेक्ट के इतनी पास से जब फोटो ले रहा हूँ तो मैं सब्जेक्ट की इतनी पास हूँ कि मैं उसका फेस का पूरा थ्री डायमेंशनल एरिया दिखा रहा हूँ। बट जैसे जैसे मेरी फोकल लेंथ बढ़ती जाती है 50 या 85, अब 85 में क्या होगा, आपका जो सब्जेक्ट का फेस है ना वो भी थोड़ा सा कंप्रेस हो जाएगा और वो आपको हल्का सा टू डी इफेक्ट देता है। तो टू डी इफेक्ट मतलब थोड़ा सा फेस कंप्रेस हो जाता है। तो ये चीज़ आपके कहाँ काम आएगी अगर आप कुछ ऐसे मॉडल का फोटो ले रहे हो या अपने फ्रेंड्स का जिनका लेट्स सपोज मेरी तरह थोड़ा सा नोज पॉइंटेड है, तो यहाँ पे आप प्रेफर कर सकते हो 50 या 85 वुड बी आइडियल। बट अगर आपको फेस को ज़्यादा शेप दिखाना है, आपको पर्सपेक्टिव ऐसा दिखाना है, then you can prefer 35। So ये थे कुछ सिनेरियोज और एग्जांपल्स, एंड आई होप अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि 35, 50 और 85 में से आपको कौन सा लेंस लेना चाहिए। अगर आपको ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखनी है and to support this channel, all you have to do is बस सब्सक्राइब कर देना और ये अपने फ्रेंड्स के साथ आप वीडियो शेयर कर सकते हो। अब आता है क्वेश्चन कि इन तीनों लेंसेज में से आपको कौन सा लेना चाहिए। वैसे तो मैं आपको बता चुका हूँ, बट 35 mm लेंस आप लेना अगर आपको वाइट शॉट्स लेना पसंद है ह्यूमन एलिमेंट्स के साथ, तो आप ये ले सकते हो। और तीनों लेंसेज ही prime lenses हैं तो अच्छा ब्लर इफेक्ट देंगे। 50 mm एक बहुत स्टैंडर्ड एंगल ऑफ व्यू है और ये सस्ता भी है सबसे, तो अगर आप कॉस्ट इफेक्टिव लेंस देख लो, this is the best lens और आप रिग्रेट नहीं करोगे, चाहे वो किसी भी ब्रांड का हो। 85 mm लेंस एक ऐसा है जो अगर आपका बजट अलाउ करता है, ये आपको बैकग्राउंड कंप्रेशन बहुत अच्छा देगा, ब्लर इफेक्ट बहुत अच्छा देगा, और जो पर्सपेक्टिव है सब्जेक्ट का, स्पेशली अगर आप क्लोजअप्स लेते हो तो वो आपको अच्छा देगा। दैट्स इट. आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना इन तीनों में से आप कौन सा लेंस प्रेफर करोगे, या अगर आप ऑलरेडी यूज़ कर रहे हो तो वो कौन सा लेंस है। I love to know your views. हम मिलते हैं आगे इसी तरह इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। Till then take care and keep clicking.